जाए हिन दोस्तो यसके नॉलेज चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज मैं आपको बताऊंगा AK-47 क्यूं अलग है बाकि सभी राइफलों से और AK-47 में एक बार में कितनी बुलेट्स फायर करती है तो दोस्तो अन तक हमारी इस वीडियो पर बने रहें इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे हाए दोस्तो मेरा नाम है सुनील तो चलिए सुरू करते हैं भारत और रोस के 20 सितंबर मास में AK-47 राइफलों के लिए एक डील फाइनल हुई है इस डील को सेना के लिए एक बड़ी डील करार दिया जा रहा है AK-47 को सेना के लिए अब तक का सबसे एडवांज वर्जन करार दिया जा रहा है इस राइफल इंडियन इसमाल आर्म सिस्टम की जगा लेगी AK-47 रूस में निर्मित राइफल है और इसे एवतोमत क्लासिन को के नाम से भी जाना जाता है यह एक असाल राइफल है और इसमें दर्ज 47 नमबर दरहसल उस साल को दरसाता जब यह बन कर तयार हुई थी एक मैगजीन में कितनी गोलिया AK-47 एक आटोमाइटिक राइफल है जो एक मिनिट में 600 राउंड फायर कर सकती है हाला कि फायरिंग में यह बात सबसे गौर करने वाली बात है कि राइफल कितनी तेजी से फायरिंग कर सकती है और कैसे आटोमाइट कर सकती है सूटर किस तरह से एकसल लेता है और तब तक कितने round firing होती है इसे इस तरह से मापवा नहीं जाता है AK-47 में एक magazine होती है जिसमें गोला बारूद भरा हुआ रहता है इस case में यह 30 round firing कर सकती है एक बार firing के बाद magazine बदलनी पड़ती है और एक प्रसिचित सैनिक सिर्फ 3 सिकेंड में ही magazine को बदल सकता है आटो लोडिंग मोड में 40 round firing आटो लोडिंग मोड पर एक मिनिट में 40 गोलियं फायर की जा सकती है आटो फायर में करीब 100 round firing की उम्मीद कोई भी कर सकता है आटो फायर में दुरगटना होने की आसंका रहती है और इसलिए ही military और सुरचा बेल ट्रेनिंग के समय नियंतरित firing का प्रियोग करती है यह संख्या दोनों ही प्रकार की राइफलों, असाल्ट राइफल और आटो लोडिंग हतियारों में प्रियोग होता है इंडियन आर्मी को मिले की सबसी advance राइफल सेना को इस समय 7,70,000 AK-47 राइफलों की जरूरत है और इसमें से 1,00,000 को आयात किया जाएगा जबकि बाकी देश में ही निर्मित होगी AK-47 का वजन 4,800,000 ग्राम है और इसकी firing range 800 मीटर है इस राइफल से 1,700 राउंड से भी ज़्यादा fire किया जा सकता है इसकी एक magazine में करीब 40 राउंड गोलियां होती है राइफल का viral करीब 415 mm का है तो दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment box के माद्यम से जरूर बताईएगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन